हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम जिस प्रोजेक्ट पे काम करेंगे वो होगा एक automatic water pump on off circuit, जो कि आप घर पे आसानी से और बहुत ही चीप प्राइस में बना सकते हैं। मैंने इस टॉपिक के ऊपर पहले भी वीडियो बनाया हुआ है दोस्तों। तो उस टॉपिक में बहुत से भाइयों का कमेंट आया हुआ था कि भाई हमें 12 वोल्ट की जो सप्लाई है वो काफ़ी महंगी मिल रही है या फिर ये इसमें करंट तो नहीं आएगा। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए मैंने एक और वीडियो आपके लिए मैं लेके आया हूँ और इस वीडियो के अंदर मैं आपको 12 वोल्ट की पावर सप्लाई भी बना के दिखाऊंगा, जो कि डायरेक्ट 220 वोल्ट से कनेक्ट करके आप इजीली काम में ले सकते हैं। और मैं ये भी बताऊंगा कि इसके अंदर ये पानी में या फिर खुले वायर भी अगर रहें तो करंट लगेगा या नहीं लगेगा। तो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रहा हूँ IN4007 Diode. यहाँ पे आपको चार डायोड चाहिए जिससे हम ब्रिज रेक्टिफायर बनाएंगे, और मैं आपको सबसे इजी मेथड बताऊंगा ब्रिज रेक्टिफायर बनाने का। तो पहले आपको दो डायोड लेने हैं, उसकी जो सिल्वर लाइन है उन दोनों को मिला देनी है और वायर को दोनों को मिला के ट्विस्ट कर देना है। मैं आपको पूरा दिखाऊंगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो ताकि आपको ब्रिज रेक्टिफायर बनाने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अब तो दूसरे दो डायोड और लेंगे, उनको उनकी जो ब्लैक लाइन है उसको मिला देंगे और दोनों को ट्विस्ट कर देंगे। ये देखिए इसी तरीके से। अब जो खुले वायर हैं दोनों को आपस में मिला दें तो ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। मैं आपको पूरा ट्विस्ट करके आगे दिखाता हूँ कंप्लीट करके। तो सबसे इजी मेथड यही है दोस्तों ब्रिज रेक्टिफायर बनाने का, बहुत जल्दी। और अगर आपको नॉलेज नहीं भी है इलेक्ट्रॉनिक्स की तो भी आप इसको ईजिली बना सकते हैं घर पे। ये देखिए हमारा जो रेक्टिफायर है वो बनके कंप्लीट है। अब मैं आपको एक आगे क्या बताता हूँ। ये देखिए अब मैं यहाँ पे ले रहा हूँ 470 माइक्रोफैरेड 25 वोल्ट का कैपेसिटर। ये इसका माइनस पॉइंट है, ये इसका पॉजिटिव पॉइंट है, और जो बड़ी लेग है वो पॉजिटिव है, छोटी लेग नेगेटिव है। तो जहाँ पे हमारी दोनों सिल्वर लाइन मिलती हैं वहाँ पे हम कैपेसिटर का पॉजिटिव सिरा कनेक्ट करेंगे और उसके जस्ट अपोजिट साइड में जहाँ पे ब्लैक लाइनें मिलती हैं वहाँ पे हम नेगेटिव सिरा कैपेसिटर का रेक्टिफायर के साथ कनेक्ट करेंगे। तो ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है दोस्तों, वो कंप्लीट है। ये देखिए।
और जहाँ पे कैपेसिटर के बड़ी लेग और छोटी लेग यानी माइनस और पॉजिटिव लगाए हमने, और मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक Zener Diode 12 वोल्ट का, ताकि जो भी सप्लाई हमें मिले वो 12 वोल्ट की ही मिले। तो इसकी जो ब्लैक लाइन आपको दिखाई दे रही है वो पॉजिटिव सिरे के ऊपर कनेक्ट करनी है आपको। ये इसका पॉजिटिव सिरा है और दूसरी साइड इसका नेगेटिव सिरा है। तो जो ब्लैक लाइन है वो हमारे जो कैपेसिटर पे हमने कनेक्ट किया था पॉजिटिव सिरा, उसकी साइड हमने इसको ट्विस्ट करना है उसके ऊपर। तो हमारा जो फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर है वो कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। ये देखिए, अब मैं यहाँ पे ले रहा हूँ 105J और साढ़े चार सौ वोल्ट का कैपेसिटर, और एक ले रहा हूँ वन मेगा ओम की रेजिस्टेंस क्वार्टर वाट में। तो इन दोनों को जो हमारी जो कैपेसिटर की दोनों लेग है उन दोनों के बीच के मैं ये रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देता हूँ, क्योंकि हम ये पूरा सर्किट बनाने से पहले हम 12 वोल्ट की सप्लाई बनाएंगे। क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, तो मैंने उसमें 12 वोल्ट की सप्लाई जो कंपनी फिटेड आती है वो ही यूज़ किया था। तो अब की बार मैं आपको 12 वोल्ट की सप्लाई बना के दिखाऊंगा ताकि बहुत से लोगों को कोई दिक्कत ना हो और ये और भी सस्ता और अच्छा बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए कंप्लीट कर लिया है। अब मैं जो आउटपुट के लिए पॉजिटिव और नेगेटिव वायर कनेक्ट कर देता हूँ। जहाँ पे हमारा कैपेसिटर का पॉजिटिव सिरा लगा है और नेगेटिव सिरा, तो वहीं से हम पॉजिटिव और नेगेटिव वायर निकालेंगे, यानी रेड और ब्लैक। तो पॉजिटिव के लिए यहाँ पे मैं रेड वायर यूज़ कर रहा हूँ और नेगेटिव के लिए ब्लैक वायर। और जो हमने कैपेसिटर और वन मेगा ओम की रेजिस्टेंस लगाई थी उसको हम डायरेक्ट एसी से कनेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे मैं एक 12 वोल्ट की रिले ले रहा हूँ, ये देखिए, इसके देख लीजिए आप अच्छे से। तो हम एक IN4007 Diode लेंगे और जो रेजिस्टेंस के दो पिन हैं इसके ऊपर कनेक्ट कर दूंगा मैं। ये देखिए, इसी तरीके से आप देख लीजिए। और एक मैं यहाँ पे BC547 और वन के रेजिस्टेंस ले रहा हूँ साथ में। इनकी लेग लेग थोड़ी ज़्यादा कंजस्टेड है तो मैं इनको थोड़ी अलग-अलग कर लेता हूँ ताकि हमें कनेक्शन करने में कोई परेशानी ना हो। बहुत ही छोटा सर्किट है दोस्तों, बहुत ही इजी और बहुत ही चीप प्राइस में पूरा बन के तैयार हो जाता है। इसका जो टोटल खर्चा होगा वो 30 से 40 रुपये से ज़्यादा नहीं जाएगा, पूरा बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, जो हमारा transistor है उसकी एक लेग को हमने रिले से कनेक्ट कर दिया और बीच वाली लेग के ऊपर रेजिस्टेंस वन के रेजिस्टेंस क्वार्टर वाट में कनेक्ट कर दी है। अब इसके ऊपर एक रेजिस्टेंस के ऊपर और एक जहाँ पे हमने डायोड का सिल्वर लाइन वाली कनेक्ट की थी रिले के ऊपर, उसके ऊपर दोनों वायर कनेक्ट करेंगे जो कि हमारे टैंक में जाएगा। अब हम 12 वोल्ट की सप्लाई देने के लिए भी दो वायर कनेक्ट करेंगे। दूसरा होगा transistor के लास्ट वाली लाइट पे, और जो पॉजिटिव सिरा होगा वो डायोड के सिल्वर लाइन के ऊपर। अब दो वायर और कनेक्ट करेंगे, जो कि जो चौथी पिन है हमारी रिले की उसके ऊपर, और बी एक वायर हम बीच वाली पिन के ऊपर कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने थ्री एम एम वाला बोर्ड है उसको लेके कटिंग वगैरह कर ली है, जो भी साइज़ है वो आप अपने अकॉर्डिंग काट सकते हैं। तो मैंने होल वगैरह भी कर लिए हैं पहले से ही, ताकि वीडियो काफ़ी लंबी ना हो जाए। तो मैंने 220 वोल्ट का 5 pin socket भी इसके अंदर इंस्टॉल कर लिया है पहले से ही। अब इसमें हम दो वायर कनेक्ट करेंगे, जो कि हमारा आउटपुट होगा, जो कि हम मोटर के जो दोनों वायर होते हैं वो उस, इसके अंदर कनेक्ट करेंगे, जो कि आउटपुट होगा। तो दोनों वायर मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। बहुत इजी है दोस्तों, बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाता है। तो मैंने बॉक्स भी बना लिया है। अब इन जो भी हमने 12 वोल्ट की सप्लाई और जो भी रिले के ऊपर जो भी सर्किट हमने बनाया है वो पूरा ग्लू गन की हेल्प से मैं बॉक्स के अंदर चिपका देता हूँ। ये देखिए, अब हमें जो रिले की हमने जो रेड वायर यानी बीच वाली पिन के ऊपर कनेक्ट किया था वो 5 pin socket में एक वायर में कनेक्ट करेंगे, और जो इनपुट का है वो एक अलग वायर, जो नीला वायर हमने रिले के ऊपर कनेक्ट किया था वो इनपुट एक इनपुट 220 वोल्ट के साथ कनेक्ट करेंगे। अब जो बाकी का जो इनपुट और आउटपुट के लिए डायरेक्ट हमने एक वायर डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया है। अब इन दोनों वायरों को यहाँ पे सोल्डिंग की टैपिंग में कर देता हूँ। उसके बाद में जो भी हमने कैपेसिटर लगाया था 1 मेगा ओम का उसके ऊपर, और दूसरा वाला उसके जस्ट अपोजिट साइड में जो हमने ब्रिज रेक्टिफायर बनाया था उसके ऊपर कनेक्ट कर देंगे। तो हमारा जो सर्किट है वो दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसको पैक कर देता हूँ। पैक करने के बाद में मैं आपको पूरा दिखाऊंगा आगे। ये देखिए हमारा सर्किट मैंने बॉक्स पैक कर दिया है। अब इसको कवर करना बाकी है। तो ये हमारे 220 वोल्ट के इनपुट के लिए, 5 pin socket हमारी मोटर के कनेक्शन के लिए, और ये दो वायर जो कि टैंक में जाएंगे। तो ये देखिए मैंने मार्किंग वगैरह कर दी है। तो ये हमारा जो दो वायर हैं ये हमारी टैंकी के अंदर जाएंगी, और जो 5 pin socket है यहाँ से हमारी water pump को कनेक्शन जाएगा। आउटपुट के लिए मैंने 5 pin socket लगा दिया है यहाँ पे। तो यहाँ से हमारा water pump में जाएगा, और जो ये दो वायर हैं ये वाटर टैंक में जाएंगे डायरेक्ट, जहाँ तक आपको वाटर लेवल करना है। और ये इनपुट के लिए 220 वोल्ट ये हमारी लाइन से कनेक्ट होगा। तो मैं यहाँ पे मोटर की जगह मैं यहाँ पे 100 वाट का बल्ब यूज़ कर रहा हूँ, और मैं आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। मैं डायरेक्ट 220 वोल्ट से कनेक्ट करके दिखा देता हूँ।
यहाँ पे दोस्तों आउटपुट के जो हमारे मोटर है उसकी जगह मैं बल्ब का यूज़ कर रहा हूँ और जो हमारी पानी की टंकी है उसकी जगह मैं एक छोटे गिलास के अंदर पानी लेके आपको दिखाऊंगा डिप करके कैसे वर्क करता है ये, तो आपको पता लग जाएगा। और मैंने पूरा सर्किट अच्छे से चेक कर लिया दोस्तों, उसमें कोई हीटिंग इशू कुछ भी नहीं है, कोई भी रिले या रेजिस्टेंस या भी कैपेसिटर कोई भी हीट नहीं होता। तो मैं पहले ऑन कर देता हूँ। अब देखिए जैसे ही मैं वायर को इसके पानी के अंदर डिप करूँगा, डिपते ही हमारी जो लाइट है यानी कि जो हमारी मोटर है वो बंद हो जाएगी और जैसे इसको ऊपर कर लूँगा तो हमारी मोटर ऑन हो जाएगी। तो इसी तरीके से ये पूरा सर्किट काम करेगा दोस्तों। इस सर्किट का सबसे बेस्ट तरीका, बेस्ट फ़ायदा यही होगा दोस्तों आपको, आपकी जो पानी की टंकी है वो कभी खाली नहीं रहेगी। हमेशा अगर आपको वाटर लाइन में पानी आ रहा है तो आपकी टंकी में फिल होता रहेगा, आपको कभी इसको देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि ये ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होता रहेगा। जैसे ही थोड़ा सा पानी इसमें टंकी खाली हुई, खाली होते ही मोटर ऑन हो जाएगी और आपकी टंकी फिर से फुल हो जाएगी। बहुत तो और ना ही इसमें कोई करंट वगैरह आता है।
आई होप दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इसका जो टोटल खर्चा होगा दोस्तों वो 30 से 40 रुपये से ज़्यादा नहीं जाएगा। आप इजीली घर पे बना भी लोगे। आई होप आपको समझ में भी आ गया होगा। तो मिलते हैं अगले कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऑल द बेस्ट. बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए।